में इसमें आपेड़ा किया किसलें ताकि आम ना सुना हो कि मनुष्ट भोजर खाएगा वस्त्र पहनेगा आज और कल्पिर वही काम करेगा इसी तरह एक एक दिन अपनी आयू को भटाता जाएगा और एक दिन मनुष्ट जो भूमी की मिठी में स्रचा गया है एक दिन भूमी की पास होजा वह ना सोजाएं परमेश्श जैसे अन अम Assay, वैसे आप को भी परमेश्व सदा के लिए किया है सदा के लिए कि यह उसरे परभवे ना मशिए आग्या का विरोग कर दिये थी उसी और मेसरिकर मेरे में मोधर लियए था हम लोगों से और उसी जो पर्मेशन ने उसी प्रेम को जो भूला नहीं था पर कुछ समय से कुछ समय के बाद हम लोगों से फरी से उसका प्रेम इतना उसको तरबाद दिया कि मेरी स्विष्टी जो मेरे हाथ की उत्तम रचना है जिससे मैं बातें करता था वह उससे दूर हो गया था और उसके नहीं को खतम करने के लिए पर्मेशन ने को तुट्र मेश दिया जैसा 份ई सभात है येश्व मुसी जब इस प्रुपी पर थे शरीर के रोग में जैसे आप हैं आप हैं वैसे पर्मेश्व के पुद्र मनुष्टी के रोग में आये थे और वो पर्मेश्व कराजी का सुसमाचार पुचार करते थे जैसे आज कास्टर लोग आप के लिए पराखना करते हैं बीमारों की पर्मेश्व के दावश्व करते हैं ॉस प्राखना करते हैं यहां तक कि मुर्धे भी जी positively हैं पर्मेश्व कर में प्रात्ना को पर्मेश्वर की सामने रखा जाता है और अइसे मान की धाणा को उस वेद्वना को प्रमेश्वर के सामने तूटे हुए मन के साथ कोई करता है कोई रखा हो चाहे कोई इस्तिजी हो हर एक मनुष पर और हर एक इस्त्री पर लागू होता है कि पर्मेशर का आत्मा एक है आत्मा एक है चाहे इस्त्री का हो चहे पुरुष का हो अगर आप प्राख्ना करेंगे तो परमेशर उस्षाि चया कि पूत्रख्य। वस पृस्ट बतन से उस त्राव से अजाद करेंगा और उसे जीवन देगा। आप पूत्रिसी दिया है ताकि तुप पाओ। और जब उसके मार्ग पर चलते रहोगे तो फर्मेशन लेक्वादा और किया है अलत जीवन देने के लिए अलेलिया यहां पर दो जीवन की बात आती है एक जीवन देने के लिए जब आप घुमार से पर्मेशन आपकी सुभी ने आपको चंडाय दे दिया आप अच्छे हो ग रहेंगे पर्मेशन के बताएं वचन को आप लाज रखेंगे और बढ़ाई से दूर भलाई में लगे रहेंगे तो पर्मेशन का वचन कहता है कि मैं जगत में जोती दोकर आया हूँ ताकि जो मेरे पीछे हो लेगा वो अंदकार होना चलेगा किससे चाहँ चलेगा वो जोती के साथ चलेगा और जोती में वादा किया है कि जैसे पिता ने उसको बेजा है और पिता ने उसको जो दिया है मैं उसको कभी वापत नहीं करेंगा वापस कभी ने लगाएगा और वापने स्थान लेकर जाएगा अनत जीवन देने के लिए अलेलुया तो एक समय के पास है जब प्रमुजिशन मसी एक अस्थान पर उन्होंने भूजिशन करने के लिए अपने चेलों को इकठा किया और इकठा करके उन्होंने एक मेज पर भूजर करने के लिए जब वहां पर इकठा हुए तो प्रभुजिशन मसी का वचन प्रभुजिशन मसी ने अपने चेलों से कहा जब भूजर पर बैटे थे हम घ्यान बेंगे उहां पर कि प्रभुजिशन मसी बोजर पर बैठे थे और जब भूजर कर रहते तो इस मसी ने क्या किया उन्हों रोटी ली रोटी ली और अपने चेलों को यह दे कर कहां उस रोटी को दे कर कहां क्या कहां यह लो यह मेरी दे है और तुम सब इसमें से खाओ कि प्रगु यह रोटी कहता है कि यह मेरी दे हैं और तुम सब इसमें से खाओ अभी तक वो जो मेश के रोटी सजाई गए थी वो क्या कि सारीरिक रोटी थी अब इस्वाज की रोटी थी जिसको रोज खाते हैं और उसमें बार फिर रूप से हो जाते हैं अब जाते हैं अब जाते हैं एक बार दो बार तीन बार लोग करते हैं जैसा आज आज आपने बोजन किया आज प्रभु आपको आसेज दें कि कि फर्मेशन ने इसी रोटी की बात किया है कि लो या मेरी दे हैं तुम सब इसमें से खाओ और उसके चेलें लोगे चंबिख होगें कि अभी जो रोटी हम ले रहें वह रोटी खांकर उन पेड़ भरतें अगर प्रभु ये शुव ये लो रोटी या मेरी देव हैं और तुम सब इसमें से खाओं त्योंकि जो स्वर्बिस रोटी उत्री है वह क्या है ये शुव मसी और जो इसमें सिखाएगा वह कभी भुका नहीं रहेगा अलम्योंकि लेकी भुखाओगे वह क्या होगा जब कोई इरोटी में सिखाएगा तो फिर भुका हो जाएगा पर अंतु ये रोटी जो कभी ये शुव मसीयाद आपको बेएगा वह उसकी टे है उस दे को जब कोई खाएगा तो पिर कभी गुखा नहीं होगा प्रभू ने वादा किया और उन्हों ने रोटी दी और बुस्वाद के साथ तोर के आपके निचा जानिया बाट लिया ये शुमसी जगत की रोटी है और जो रोटी उत्री ने से यही पॉनतर रोटी है मेरे भाई मेरे बहें इस कि देदकी ना, तो कभी मेरेंगी ये परनेश्ष वादा है, परनेश्व का खालाम कहता है, स्वर्ग और पिपगी और आकाबस कंप तर जाएंगे बतल जाएंगे नात जाएंगे तो कभी मेरेंगी बदलेगा कभी नहीं गदलेगा और उन्हें इशु मसी जगत की बोटी उस बोटी में से हम सब खाएंगे तो जीवित रहेंगे और उसे बाद जब उन्हें बोटी दी तो उन्हें विस्वाज के साथ तोड़ा और खाया और आज यह जीवित है अलेलिया प्रमेस्व के राज में महिम्द देशी जबाद लगे हैं और बारा यह जीवित दाइं और भाय की यह जीवित पर प्रमेस्व के दाइं और भांगे हूं वो लोग है उसके नाज दुख उठाया उन्होंने क्या दर्द को सहा उन्होंने इस दुख को सह सह कर इस तक्लिफ को सह कर भूखे रहकर प्लाकर रहकर मार खाके लज्जित हुए उनको भग से भगाया गया अप्मान किया गया तर्वार से मार गया गया लेदेट में ने प्लिफ कार दी खांड ले पेंग शुम और ठाल दी अबगा ले उनको उल्टा लग्टा के मारा गया उनको कुछ पर चुछा दीगे अइसे-इसे उनके ट्रेंग यहां तक को हम देखते हैं कि अजी आप कलेशिया जाते हैं तो घर वाले इत्राश करते हैं आपके परवार वाले इत्राश करते हैं आपके बेटे इत्राश करते हैं कि आप कहां जा रहे हैं अपने आप अपने पीटा को अपने बेटे को जो बियरबार है जो सवाब के दुपान है जो प्रेका है उस पर जाने के लिए नहीं रोखते कि पाप आप कहां जा रहे हैं हुई आप कहां जा रहे हैं मगर जब आप सुन रहे हैं कि चर्च जा रहे हैं तो ऐसा लगता है कि उपर पहार को पड़ रहा है जो जा रहा है उसको दिक्तर नहीं है जो सुन रहा है, ये चर्च जा रहे हैं, और ये उध्धार पाने के लिए जा रहे हैं, और ये परमेश्र के पाज जा रहे हैं, तब हमको दिक्त होती है, कि ये उध्धार के पाने जा रहे हैं, मेरे भाई, मेरे बहें, सिर्फ उध्धार पाना है, परमेश्र का मकसद है, कि आप नास नहों पर अनद जीवन पाएं। और जब रोटी मुने लिए उन्होंने विश्वास के साथ तोड़ा और उसको खाया। क्या समझ कर खाया। कि ये येश्व मसी के बेर है। जो हम इसको खाएंगे कि कभी नहीं नास होंगे। उसी तरह परनेश्व के तुछ वियेश्व मसी ने उस बोटी के बाद क्या लिया। दाथ का रख लिया। और जहां या वाचा कर मेरा वह लहो है जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है। तुम सब मेरे निमित में किसी सरा किया करो। क्या किया करो। वाचा का या लहो। सुनो मेरी बात कि कौन सी वाचा परमेश्व कहता है। बिना लहो बहाय तुम्हारा उद्धान नहीं हो सकता। और बिना लहो पर दौरा तुम्हारे पापों की शमा नहीं हो सकती। और वह लहो जिसका पहेगा। पर मेरे शर्ट इकलोते पुत्र का बढ़ेगा तभी मनुस्त का पाथ चमाओगा उसी लहू से क्योंकि उसी के लहों पे द्वारा और कोई पवित्रे लहों इस मुझी पर नहीं है सब का लहों सब का लहों चिलना रहा है सब का लहों चिलना रहा है कि मैं पाथी हूँ मगर आपका हो नहीं कह रहा है कि मैं पाथी हूँ मगर आपका लहों कह रहा है कि मैं पाथी हूँ ये अपने आत्मस पोछ लो मैं सच कह रहा हूँ सब का लहों यह कहता है कि मैं पाथी हूँ कि लहु चिलाता है लेवं बापप्त हूं चिलाता बापफर हुआ तक आप मेरा consistent कहते हैं now फापी मनसी हों। जब प्रेमी कि इतना महाल है, कि आपके पापो स्वेद कर देगा। हिम के समान कर देगा हिम जानते हैं ना बर्फ जो पहाड़ परवत पे घृता कैसा हिम रहता है उजना हुआ वैसी पर्मेशन आपके पापों को कर देता है जैसे आपके पापों के अंदर पर्मेशन आ जाता है अंदकार में फरकास आता है और अंदकार दूर हो जाता है वैसे आपके दे से प्राव से आत्मा से पाप दूर हो जाएगा और वहाँ पर्मेशन का पुत्र आ जाएगा तो परनेश्व कर रोटी देने बाद उसने कहां किया कि तो ने कर परनेश्व कर दन्वाद किया इसलिए पर्मेश्व में पूत्र को पित्री कर इसलिए बहेजा कि जाओ तुम मेरे लिए अर्ग का लह जहाओ और लिए प्रफ़ी से पहले और प्रिष्टू से पहले मने के। और उस वाचा को मैं पूरा करूंगा क्योंकि मनस्तिते नहीं हो सकता है और पर्मेशन से सब कुछ हो सकता है जैसे हुआने बिश्याद के साथ रेपित हो री आज भी आज बिश्याद के साथ अपने अंगर तखेर मुन को तोर देंगे नहीं सुर्शी जिनां से परहत नहीं करसे है और जबद ऌने आएगा तो डाने तो तही समयन पे और आज देचे और पर्मेशन से ऑचा कॉій जायएगा तो प्रूस्तित और आज मां से अबस आएगा, और स्ट्रा बात को तरि निक री लोफ्यें एख थे dovो ynने निके पो उप्तार नहीं हो आज येशन वसी के नाम से और येशन वसी के नवख दोर जाएगा